Hello Dosto, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में bpsc shikshak bhartee 2023 के लिए Science क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट नंबर 20 देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखेगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला प्रश्न है, प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किसकी इकाई है? तो बताना है दोस्तों प्रकाश वर्ष जो है किसकी इकाई है। ऑप्शन में दिया गया समय, दूरी, प्रकाश की गति, प्रकाश की तीव्रता, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दूरी। अब दोस्तों एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है? एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है? तो nine point nine point four six गुने ten to power fifteen metre होता है, ठीक है। तो ध्यान रखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी शून्य है तो वस्तु का विस्थापन कितना होगा? ऑप्शन में दिया गया ऋणात्मक, धनात्मक, शून्य, शून्य हो भी सकता है नहीं भी, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, शून्य होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, किसी वस्तु को पृथ्वी से ऊपर 100 मीटर पर सेकंड के वेग से फेंकने पर उसके वापस आने में लगा समय क्या होगा? तो दोस्तों वस्तु को वापस आने में लगा समय क्या होगा, यानी हमको समय निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों पता लगाना कि क्या क्या मालूम है। तो u का वैल्यू मालूम है, यानी प्रारंभिक वेग हमको मालूम है 100 मीटर पर सेकंड मालूम है, ठीक है। तो अंतिम वेग क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और g का वैल्यू 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर मालूम है, ठीक है। तो फार्मूला कौन सा लगाएंगे? तो गति का पहला समीकरण लगाएंगे v is equal to U minus G T. अब यहाँ पर ध्यान रखना है दोस्तों, यहाँ पर माइनस क्यों लिए? तो दोस्तों यदि कोई वस्तु नीचे से ऊपर फेंका जाएगा, नीचे से ऊपर फेंका जाएगा तो g नेगेटिव लेंगे, ठीक है। और यदि कोई वस्तु ऊपर से नीचे गिराया जाएगा तो g क्या लेंगे, पॉजिटिव लेंगे। तो यहाँ पर वस्तु क्या हो रहा है, पृथ्वी से ऊपर जा रहा है, यानी नीचे से ऊपर जा रहा है, इसलिए यहाँ पर नेगेटिव लिए, ठीक है। अब सबका वैल्यू पुट करेंगे तो v equal to क्या है, जीरो है, u कितना है, 100 है, माइनस जी दस है, गुने टी निकालना है। अब दस टी इक्वल टू कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा, जीरो से जीरो कट गया, टी इक्वल टू कितना आ गया, दस सेकेंड आ गया, दस सेकेंड आ गया। अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखना है कि ये समय जो निकल के आया है नीचे से ऊपर जाने में दस सेकंड लगा है, लेकिन निकालना है वस्तु को वापस आने में कितना समय लगा लगेगा उसको निकालना है, यानी वापस आने में कितना समय लगेगा हमको उस समय को निकालना है, ठीक है। तो जाने में दस सेकेंड और आने में कितना सेकेंड लगेगा, दस सेकेंड, तो दस और दस कितना हो गया, बीस सेकेंड। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, रॉकेट किस सिद्धांत यानी किस नियम पर कार्य करता है? तो बताना है दोस्तों रॉकेट किस नियम पर कार्य करता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, संवेग संरक्षण के नियम पर कार्य करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, किसी पिंड पर किया गया कार्य निम्नलिखित में से किस पर निर्भर नहीं करता है? ऑप्शन में दिया गया है विस्थापन, लगाया गया बल, बल एवं विस्थापन के बीच के कोण, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। दोस्तों किसी पिंड पर किया गया कार्य जो है विस्थापन, लगाया गया बल, बल एवं विस्थापन के बीच के कोण, ये तीनों पर निर्भर करता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन है पैलियंटोलॉजी किसके अध्ययन से संबंधित है? ऑप्शन में दिया गया हड्डियों से, जीवाश्मों से, कठोर कोषों से, उपरोक्त में से एक से अधिक, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जीवाश्मों से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है जीव विज्ञान के जनक यानी फादर ऑफ बायोलॉजी के नाम से जाने जाते हैं, कौन जाने जाते हैं? ऑप्शन में दिया गया अरस्तु, वर्गीज कुरियन, लीनियस, उपरोक्त में से एक से अधिक, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा अरस्तु, ठीक है। अब दोस्तों वर्गीज कुरियन को जो है श्वेत क्रांति के जनक जाना जाता है, ठीक है, श्वेत क्रांति के जनक माना जाता है, ठीक है, वर्गीज कुरियन को। और लीनियस को जो है आधुनिक वर्गीकरण, आधुनिक वर्गीकरण का जनक माना जाता है, ठीक है, वर्गीकरण का जनक माना जाता है। तो ध्यान रखिएगा, वर्गीज कुरियन को श्वेत क्रांति का जनक माना जाता है, लीनियस को जो है आधुनिक वर्गीकरण का जनक माना जाता है, ठीक है। तो सभी को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है पुराने जाइलम में किस प्रकार के अपशिष्ट उत्पादों को संग्रहित किया जाता है? ऑप्शन में दिया गया रेजिन, गोंद, यूरिल अम्ल, सॉरी यूरिक अम्ल, उपरोक्त में से एक से अधिक, कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त में से एक से अधिक, यानी रेजिन और गोंद दोनों को संग्रहित किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नारियल की छाल का निर्माण जो है किस ऊतक द्वारा होता है? तो नारियल की छाल का निर्माण जो किस ऊतक के द्वारा होता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, स्क्लेरेन्काइमा ऊतक के द्वारा होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा का मात्रक है? तो बताना दोस्तों कौन सा जो है ऊर्जा का मात्रक है। ऑप्शन में दिया गया जूल, न्यूटन मीटर, किलोवाट घंटा, उपरोक्त में से एक से अधिक, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त में से एक से अधिक, यानी जूल, न्यूटन मीटर, किलोवाट घंटा, ये सभी दोस्तों ऊर्जा का मात्रक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है लगभग किस तापमान पर पानी का घनत्व अधिकतम होगा? ऑप्शन में दिया गया zero degree Celsius, four degree Celsius, hundred degree Celsius, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, फोर डिग्री सेल्सियस पर जो है पानी का घनत्व अधिकतम होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है परमाणु के नाभिक में कौन से मूलकण होते हैं? ऑप्शन में दिया गया इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक, यानी परमाणु के नाभिक में जो है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन एक तत्व के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ चार है तो तत्व का नाम क्या है? बताना है, दो आठ चार है तो उस तत्व का नाम बताना है। तो दोस्तों इसको सबसे पहले क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो दो आठ चार कितना हो गया, चौदह हो गया। तो चौदह किसका एटॉमिक नंबर है, किस तत्व का? तो दोस्तों सिलिकॉन का है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन है सी ओ टू के 10 मोल्स का द्रव्यमान कितना होगा? तो सी ओ टू का 10 मोल्स का द्रव्यमान निकालना है, तो इसका फॉर्मूला होता है दोस्तों द्रव्यमान बराबर, द्रव्यमान बराबर होता है परमाणु द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान गुने मोल होता है, ठीक है, परमाणु द्रव्यमान और गुने मोल की संख्या, ठीक है, मोल की संख्या। तो परमाणु द्रव्यमान कितना हो जाएगा? तो सी ओ टू का कितना हो जाएगा? सी का हो जाएगा दोस्तों, सी का हो जाएगा कितना? 12 हो जाएगा, और 16 दूनी 32 हो जाएगा ऑक्सीजन का, क्योंकि ऑक्सीजन 2 है तो 16 दूनी 32 होगा, टोटल कितना हो गया? 44 हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों परमाणु द्रव्यमान 44 मालूम हो गया और मोल कितना दिया गया? 10, तो 10 गुना करेंगे तो चालीस, चौवालीस गुने 10 कितना होगा? 440, तो 440 का राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन सी गैस चूने के पानी को दूधिया बना देती है? ऑप्शन में दिया गया C O O two, C O two, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है इनमें से किन दो तत्वों में संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या समान होती है? ऑप्शन में दिया गया फ्लोरीन और क्लोरीन, नाइट्रोजन एवं कार्बन, हाइड्रोजन और हीलियम, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, फ्लोरीन और क्लोरीन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है एक फूल के परागकोश से वर्तिकाग्र तक परागणों की स्थानांतरण को क्या कहा जाता है? तो एक फूल के परागकोश से वर्तिकाग्र तक परागणों की स्थानांतरण को क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, परागण कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लार में जो है कौन सा एंजाइम पाया जाता है? ऑप्शन में दिया गया पेप्सिन, रेजिन, टाइलिन, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, टाइलिन पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है मनुष्य शरीर में खून की शुद्धिकरण की प्रक्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं? ऑप्शन में दिया गया डायलिसिस, हीमोलिसिस, ओस्मोसिस, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, डायलिसिस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन टिबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? ऑप्शन में दिया गया कान, टांग, खोपड़ी, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, टांग में पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन सी धातुएं प्राकृतिक में प्राकृत अवस्था में पाया जाता है? तो कौन सी धातुएं जो है प्राकृतिक में प्राकृत अवस्था में पाया जाता है? ऑप्शन में दिया गया है C U, A U, A G, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी बी और सी दोनों पाया जाता है, ए यू यानी सोना और चांदी, ए जी मतलब चांदी हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों पाया जाता है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है हमारे शरीर की किस पीएच रेंज में काम करता है? तो हमारा शरीर जो है किस पीएच रेंज में काम करता है? ऑप्शन में दिया गया छः से सात, सात से सेवन पॉइंट आठ, सात पॉइंट आठ से आठ पॉइंट जीरो, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सात से सात पॉइंट आठ की रेंज में काम करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन संवेग को किसके गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जाता है? तो दोस्तों संवेग यानी P equal to क्या हो जाएगा, m गुने भी होता है, यानी मास गुने वेलोसिटी यानी द्रव्यमान गुने वेग के गुणनफल पर जो है काम करता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सॉरी सी हो जाएगा, द्रव्यमान और वेग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है एक अश्व शक्ति किसके बराबर होता है? तो एक अश्व शक्ति बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है जब किसी पिंड को विषुवत रेखा से उत्तर और दक्षिण ध्रुवों पर ले जाया जाता है तो उसका भार में क्या होगा? ऑप्शन में दिया गया बढ़ जाता है, घट जाता है, समान रहता है, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बढ़ जाता है, ठीक है। तो दोस्तों आज के वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में पच्चीस क्वेश्चन के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। जय हिंद।